Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूँ BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाला हम यहाँ पे Nuclear Physics के टॉपिक के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे प्रीवियस वीडियो सारे देख सकते हैं, जिसमें हमने Nuclear Physics के बारे में पूरा इंट्रोडक्शन से लेके स्टार्ट किया है। अब हम बात करने वाला है यहाँ पे रेडियो एक्टिविटी ऑफ न्यूक्लियर। तो न्यूक्लियस जो होता है वो रेडियो एक्टिव होते हैं। अब जो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पे पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे के जितने टॉपिक रहेंगे वो रेडियो एक्टिविटी पे, स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन जो होता है उस पर ये बेस्ड होंगे। इससे पहले के जितने भी वीडियोस हैं, Like जिसमें हमने इंट्रोडक्शन ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का फॉर्मेशन कैसे होता है, न्यूक्लियस की जो बेसिक प्रॉपर्टीज़ होती है, एंगुलर मोमेंटम वगैरह, उसकी रेडियस, उसका साइज, उसका शेप, वो सारा हमने डिस्कस किया है। एंड उसी के साथ में हमने यहाँ पे भी देखा कि किस टाइप से अपनी ये एनर्जी को रिलीज करता है, बाइंडिंग एनर्जी जो टॉपिक है वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर रखे हैं। सारे वीडियोस आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो now let's start the topic radioactivity. Basically बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पॉपुलर टॉपिक भी है। सो जो रेडियो एक्टिव एटम होते हैं उनको जनरली हम देखते हैं कि किस टाइप से जो बाइंडिंग फ्रैक्शन होता है। बेसिकली हम बात करते हैं बाइंडिंग फ्रैक्शन के बारे में। बाइंडिंग फ्रैक्शन जो होता है ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स होता है। जो nucleons proton and neutron and proton जो होते हैं उसकी जो बाइंडिंग एनर्जी होती है उसको अपन कहते हैं बाइंडिंग फ्रैक्शन। ये बाइंडिंग फ्रैक्शन जो होता है वो इस टाइप से एक ग्राफ बनता है और ये ऐसा इसका ग्राफ होता है। अब बाइंडिंग फ्रैक्शन जो 20 से कम जिनका 20 से लेस देन जिनका जो है एटॉमिक मास होता है ए की वैल्यू, वे सारे जो होते हैं वे रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई होते हैं और 180 से अबव जितने भी होते हैं वो सारे रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई होते हैं। ये हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में देखा है। अब ये रेडियो एक्टिविटी जो है बेसिकली ये है क्या, ये सारे हम कहते तो हैं ये रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई हैं, इनका लिए जो बाइंडिंग एनर्जी जो होती है वो कम होती है, एवरेज 8.4 जो इसकी वैल्यू होती है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, उनसे इनकी वैल्यू कम होती है। बट बेसिकली ये रेडियो एक्टिविटी जो इसका गुण है वो है क्या बेसिकली, तो उसको हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। तो समझते हैं कि यहाँ पे जो स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन होता है, स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है continuously, disintegration of nuclei is called radioactivity. एक न्यूक्लियाई है वो फर्दर आगे ब्रेक होता जा रहा है छोटे छोटे आगे और न्यूक्लियाई में, तो उसको अपन उसके रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। अब इसका मतलब क्या है, मतलब यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है या फ्यूजन हो रहा है, तो बेसिकली यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है और ये बेसिकली एक स्टेबल न्यूक्लियस में आगे फर्दर ब्रेक होता जा रहा है, स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन हो रहा है इसका। अब ये डिसइंटीग्रेशन से क्या मीनिंग है वो भी हम आगे देखेंगे।
सो, अगर जनरल डेफिनेशन की बात करते हैं तो the spontaneous disintegration of nuclei is called radioactivity. अब ड्यूरिंग दी डिसइंटीग्रेशन, अभी जो ये, ये डिसइंटीग्रेशन होता है इसमें पार्टिकल्स जो निकलते हैं वो basically alpha beta and gamma जो रेडियस, अ, यहाँ पे, अ, इसकी रेडियस होती है, अ, सॉरी यहाँ पे जो पार्टिकल्स आप कह सकते हैं, नहीं सॉरी, अ, जो रेडिएशन होता है अल्फा बीटा गामा, वो रेडिएशन बेसिकली यहाँ से इमिट होता है रेडियो एक्टिविटी के दौरान ड्यूरिंग अल्फा डीके। अब अल्फा डीके में क्या होता है, अब बेसिकली डीके का मतलब है उसमें से इमिट होना, ठीक है, हम एक वर्ड यूज करेंगे डीके। बेसिकली डीके का मतलब है यहाँ पे उसमें से वो इमिट होना या बाहर निकलना, या फिर हम कह सकते हैं कि जो पार्टिकल अल्फा जो न्यूक्लियस है वो बेसिकली उसका डिसइंटीग्रेशन हो रहा है, उसको डीके कहते हैं। सो ड्यूरिंग अल्फा डीके, जब अल्फा डीके होता है जिसका मतलब होता है nucleus get converted into new nucleus of any element. किसी भी एलिमेंट के एक न्यू न्यूक्लियस में जब अल्फा डीके होगा तो वो उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मीनिंग ये है कि बेसिकली जो अल्फा पार्टिकल्स होते हैं ये टू फोर अल्फा पार्टिकल्स होते हैं जिनको हीलियम पार्टिकल भी कहा जाता है। अब हमारे इसका इंटीग्रेशन की रिएक्शन अगर देखते हैं तो डिसइंटीग्रेशन की रिएक्शन, तो वो बेसिकली अगर मैं एक्स कोई भी न्यूक्लियस ले लेता हूँ, जेड उसका एटॉमिक नंबर हो जाएगा, ए उसका एटॉमिक मास हो जाएगा। तो बेसिकली ये डिस-, इसका जो डिसइंटीग्रेशन होगा ना वो कैसे होगा, तो इसका जो डिसइंटीग्रेशन होगा वो बेसिकली किसी नए जो है उसके अंदर होगा, नए पार्टिकल में बनेगा जिसको हम वाई कह देते हैं। तो अल्फा यहाँ पे टू है तो ये क्या करेगा, जेड माइनस टू हो जाएगा यहाँ से, और ये फोर है तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, ए माइनस फोर हो जाएगा, क्योंकि अल्फा पॉजिटिवली चार्ज होता है। तो जब उसका डिसइंटीग्रेशन होगा तो इसमें से, अ, एटॉमिक नंबर जो है वो टू कम हो जाएगा और मास जो है वो माइनस फोर कम हो जाएगा। इस टाइप का ये एक यहाँ से अल्फा बाहर निकल जाएगा, यानी कि two H E plus four लिख दो, या फिर आप इसको टू अल्फा फोर भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, ठीक है। आप इसको बेसिकली, बेसिकली ये हीलियम ही होता है और हीलियम का आइसोटोप आप कह सकते हैं, बेसिकली उसका आइसोटोप है हीलियम ही है। इसको अपन कहते हैं alpha particle, this is alpha particle, और इसको आप हीलियम न्यूक्लियस भी कह सकते हैं, this is also helium nucleus. तो हीलियम न्यूक्लियस जो होता है वो अल्फा डीके के दौरान निकलता है। ये यहाँ पे जो है वो क्या हो रहा है, अल्फा डीके हो रहा है। अब ये पूरा सिस्टम होता है, this is one of the decay scheme. ये जो होती है वो अल्फा की एक स्कीम को हमने रिप्रेजेंट किया है जनरल फॉर्म में। नाउ अब बात करते हैं बीटा डीके। अब बीटा डीके में दो चीजें होती है, एक तो होता है बीटा माइनस पार्टिकल होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन बेसिकली निकलता है, और एक होता है बीटा प्लस जिसको पॉजिट्रॉन कहते हैं। ये दो टाइप के स्कीम्स यहाँ पे होती है बीटा डीके के अंदर। अब ये कैसे होती है अब इनको समझते हैं, तो वही हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे कि, अ, यहाँ पे हम ले लेते हैं during the beta decay electron and positron are emitted and the nucleus get converted into isobar of an element. उसमें क्या होता है, एक स्टेबल न्यूक्लियस में ये आगे जाके कन्वर्ट होता है, बेसिकली दिस इज न्यूक्लियस। अब यहाँ पे जो कन्वर्ट होगा वो एक आइसोबार होगा।
तो यहाँ पे एक्स हम कंसिडर कर लेते हैं, जेड ये हमने ले लिया, ए इसका एटॉमिक मास है। अब यहाँ से क्या हो रहा है, बेसिकली बीटा माइनस डी के हो रहा है, तो इन दैट केस यहाँ पे जो वाई बनेगा वो एक ऐसा आइसोबार बनेगा। तो बीटा माइनस जो है ना वो क्या हो रहा है, माइनस है ना, तो यहाँ से क्या होगा, जेड प्लस वन हो जाएगा। बेसिकली माइनस है तो जेड प्लस वन होगा, ए में कोई चेंज आएगा नहीं इसके अंदर। और एक बेसिकली यहाँ से बीटा माइनस वन जीरो इस टाइप से इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। ये एक इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन का इमिशन होता है। Basically this represents the emission of electron, इसको हम कहते हैं बीटा। नाउ अब बात करते हैं जो है पॉजिट्रॉन के बारे में। तो पॉजिट्रॉन में भी हम यही कंसिडर कर लेते हैं केस। अब इसमें से जो है वो बीटा प्लस जो है वो कंसिडर कर रहे हैं, यहाँ से निकल रहा है। तो इन दैट केस यहाँ पे जो बनेगा वो जेड माइनस वन हो जाएगा, ए में कोई चेंज इसके अंदर आता नहीं है, ये हो जाएगा E plus one and zero ये होता है। तो ए में कोई पार्टिकल चेंज नहीं होता क्योंकि इसका मास नेग्लिजिबल होता है और इसलिए ये मास नंबर में कोई चेंज नहीं करता, इसको हम कहते हैं पॉजिट्रॉन। तो ये यहाँ से पॉजिट्रॉन का मतलब यही होता है इसमें से प्रोटॉन का इमिशन हो रहा है। तो basically it represent the emission of proton, इसमें से इलेक्ट्रॉन इमिट होता है, यहाँ से प्रोटॉन इमिट होता है। ये दो टाइप की स्कीम्स यहाँ पे बन सकती है in the beta decay. Now अब गामा जो होता है बेसिकली गामा रेडिएशन होता है, ठीक है। अब गामा रेडिएशन जो होता है, the gamma radiation are the electromagnetic wave of high frequency, high frequency की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव उसके अंदर से निकलती है। And the gamma radiation are emitted when the excited nucleus undergoes transition to low energy. Basically exciting state से न्यूक्लियस जब जो उनका उसका ट्रांजिशन करता है लोअर एनर्जी स्टेट में, हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट में जब ट्रांजिशन करता है तो जो उसमें से रेडिएशन निकलती है उस रेडिएशन को हम कहते हैं गामा रेडिएशन। तो वही जनरल एग्जाम्पल हम यहाँ से ले सकते हैं, एक्स जेड ए ले लेते हैं। तो बेसिकली ये जो एक्स जेड ए हम कंसिडर कर रहे हैं ये न्यूक्लियस एक्साइटेड स्टेट में है, it represents the exciting state of nucleus. अब इसको नॉर्मल स्टेट में आना है तो क्या करेगा, ये गामा रेडिएशन को इमिट करेगा। तो बेसिकली अभी जो है वो यहाँ पे इस स्टेट के अंदर है, मान लो ये जो है वो इसकी हायर एनर्जी स्टेट है, यहाँ पे एनर्जी ज्यादा है, यहाँ पे एनर्जी कम है, तो यहाँ से जब वो अंदर जो है इसका लाइक इंटीग्रेशन यहाँ से जो है वो लाइक आप कह सकते हैं इसमें लोअर एनर्जी में आ रहा है, तो ये जो यहाँ से रेडिएशन हो रही है दैट इज गामा रेडिएशन, इसको हम कहेंगे गामा रेडिएशन। तो ये पूरा होता है इसके अंदर किस टाइप से जो एक डिसइंटीग्रेशन होता है उसके अंदर मेनली तीन प्रोसेस होते हैं, तीन टाइप के स्कीम्स होती हैं, alpha decay, beta decay and gamma decay. Now अब आते हैं लॉ ऑफ रेडियो एक्टिविटी पे। लॉ ऑफ रेडियो एक्टिविटी क्या है, बेसिकली रेडियो एक्टिविटी का मीनिंग क्या है। रेडियो एक्टिविटी जो है वो कैसे वर्क करता है, किस टाइप से एक न्यूक्लियस जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स को फॉलो करता है। So the radioactivity is a spontaneous process, ये हमने देखा है कि स्पॉन्टेनियस है, कंटिन्यूसली होता रहता है, based on law of probability. ये प्रोबेबिलिटी पे बेस्ड होता है, किस टाइप से, उसमें कोई फिक्स नहीं होता है किस टाइम पे एक कौन सी स्कीम होगी, तो ये प्रोबेबिलिटी पे कितने अल्फा निकले कितने, ये फिक्स नहीं होता। तो ये जस्ट लाइक प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है। तो अब ये प्रोबेबिलिटी है तो यहाँ पे स्टैटिस्टिकल फिजिक्स का थोड़ा कॉन्सेप्ट लेना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे हम चलेंगे तो उससे भी थोड़ा यहाँ पे एक छोटा डेरिवेशन भी है, वो भी हम यहाँ पे करेंगे और उससे फार्मूला भी डिराइव करते हैं इसका। प्रोबेबिलिटी है तो यहाँ पे एक्सपोनेंशियल तो होता ही है। प्रोबेबिलिटी के लॉ को बेसिकली रदरफोर्ड और सोडी जो लॉ है उससे हम यहाँ पे प्रूफ भी करते हैं। तो इस लॉ को जो जनरली रेडियो एक्टिविटी के लॉ को दिया है वो दिया रदरफोर्ड एंड सोडी ने। So according to this law, the rate of disintegration at any time, this is statement is very popular statement and very important. तो आप इस स्टेटमेंट को एकदम हूबहू याद करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत सारी बातों को कंटेन करके रखता है। The rate of disintegration at any time is proportional to the number of active nuclei present at that time. So basically इसको अगर मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूं तो हम कह सकते हैं कि जो डिसइंटीग्रेशन का रेट है, डिसइंटीग्रेशन की जो स्पीड है, वो कितने स्पीड से वो हो रहा है, वो स्पीड रेट जो है वो बेसिकली डिसइंटीग्रेशन की वो हमेशा उसमें प्रेजेंट जो उस टाइम पे, पर्टिकुलर टाइम पे उसमें जो प्रेजेंट जो जितने एक्टिव न्यूक्लियाई हैं उस पे वो उस, उसके प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, तो हम कंसिडर कर लेते हैं कि let at T is equal to zero, यानी कि हम क्या कह रहे हैं एट इनिशियल। तो इनिशियली जो है वो हमारे पास में यहाँ पे, अ, जो है वो एक्टिव न्यूक्लियाई हमने n is equal to N naught consider कर रखा है, और जब एट एनी टाइम टी हमारे पास में एन नॉट से वो एन तक आ जाता है, एक्टिव न्यूक्लियाई की बात कर रहे हैं एक एटम के अंदर, अ, जो है एक सब्सटेंस के अंदर। ओके, सो नाउ अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे सपोज एट, अ, लाइक, अ, हम बात कर रहे हैं, ये हो गया एक तो जीरो और एक हो गया टी, टी कोई फाइनल ले ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एट टाइम डी टी, मतलब एक स्मॉल चेंज पे बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ लिखेंगे at time is equals to D T, यानी कि एक स्मॉल चेंज हो रहा है, basically, uh, it represents the small change. ये हम स्मॉल चेंज पे अगर हम इसको देखना चाहते हैं तो इन that केस यहाँ पे जो इसका डिसइंटीग्रेशन होगा वो रदरफोर्ड सोडी लॉ के अकॉर्डिंग होगा। तो now by R S law, तो हम बात करते हैं रदरफोर्ड सोडी लॉ से, यहाँ पे क्या कह सकते हैं कि D N by D T, यानी कि rate of disintegration D N by D T is equals to, basically equals to कह सकते हैं रेट ऑफ, uh, इसका मतलब ये जो है ना, इसका हम कहेंगे रेट ऑफ, ये क्या हो जाएगा, this is rate of disintegration, rate of disintegration, and ये जो रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन है basically it is proportional to D N by D T is proportional to the एक्टिव न्यूक्लियाई, किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे कितने एक्टिव न्यूक्लियाई है हमारे पास में, एन एक्टिव न्यूक्लियाई है, तो वो क्या हो जाएगा यहाँ पे पर्टिकुलर टाइम पे एन एक्टिव न्यूक्लियाई है तो वो, वो उसके एन के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे जब इसका एक प्रोपोर्शनल कांस्टेंट हटाते हैं, प्रोपोर्शनल हटाते हैं, तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आता है minus lambda N. Minus lambda basically ये जो होता है वो डिक्रीज को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, डिक्रीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। लैम्डा को हम कहते हैं डिसइंटीग्रेशन या डीके कांस्टेंट कह सकते हैं, डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट भी कह सकते हैं, या फिर हम इसको डीके कांस्टेंट भी जनरली कहते हैं। This is decay constant. Now अब यहाँ पे इसका हम इंटीग्रेशन कर देते हैं। नाउ इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा D N over D T is equals to, basically ये ऐसे नहीं होगा, Differential equation है तो हम क्या करेंगे इसमें ऐसे लिख देंगे डी एन ओवर एन और ये हो जाएगा माइनस लैम्डा डी टी और इसका पूरा हो जाएगा इधर इंटीग्रेशन। तो नाउ इंटीग्रेशन करने पे ये इंटीग्रेशन हम सभी जानते हैं कि ये लॉग ऑफ एन हो जाएगा, बेसिकली लॉग बेस ई कह देंगे, लॉग बेस ई एन हो जाएगा, और ये जो इंटीग्रेशन है minus lambda into T plus C, कोई कांस्टेंट इंटीग्रेशन कांस्टेंट हो जाएगा। तो हम अब यहाँ पे आईवीपी का यूज करेंगे, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम। तो जो जब टी हमारे पास में जीरो है तो in that time N is equals to N naught हो जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, log E N naught is equals to minus lambda T zero है सी, तो बेसिकली जो सी है उसका वैल्यू क्या आ जाएगा, log base E N naught हो जाएगा। तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से सी का वैल्यू अगर मैं पुट कर दूंगा यहाँ पे, तो हमारे पास में जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगा, log base E N is equals to minus of lambda, ये क्या हो जाएगा minus of lambda log of N naught, log of E base N naught हो जाएगा, ठीक है। सॉरी एक सेकेंड, यहाँ पे हमने सी की जगह पे पुट किया है तो यहाँ पे टी आ जाएगा, आ, ये हो जाएगा टी प्लस ये हो जाएगा सी की जगह हमने वैल्यू पुट किया है तो बेसिकली ये हो जाएगा लॉग और ये माइनस के इक्वल हो रहा है ना, नहीं सॉरी प्लस के इक्वल ही है, ठीक है। तो ये हो जाएगा log base E N naught के इक्वल हो जाएगा। तो अब हम क्या कर देंगे, इसको ले आएंगे इधर, तो ये क्या हो जाएगा log base E N minus ये हो जाएगा log base E N naught. कुछ एग्जाम कुछ जो बुक्स में है ना एल एन लिखा होता है, तो L N is equals to log base E, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, हम लॉग बेस ई लिखें या एल एन लिखें एक ही बात है, ठीक है। और माइनस ये हो जाएगा log base E N naught and that is equals to minus lambda into T. अब हम लॉग की एक प्रॉपर्टी जानते हैं कि log M minus log N जो होता है वो बेसिकली डिवाइड में हो जाता है, log M divide by N हो जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे ये क्या हो जाएगा log base E N upon, ये क्या हो जाएगा N upon N naught and that is equals to minus lambda T. इसको हम यहाँ पे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं। सो यहाँ से एक्सपोनेंशियल की फॉर्म में जब इसको लिखेंगे तो ये बन जाएगा N over N naught and that is equals to E to the power minus lambda T and that is Rutherford Soddy law हम डिराइव कर सकते हैं। ये जो लॉ होता है this is very most important and very popular, that is Rutherford Soddy law. इस लॉ के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कितने हमारे पास में एक्टिव न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं और इसी को हम कहते हैं Rutherford, Rutherford Soddy law of radioactive Radioactivity. तो ये हमारे पास में लॉ होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब एक टर्म आता है यहाँ पे half life time. Half life time का बेसिकली क्या मीनिंग होता है? Time taken by a source, जो सब्सटेंस है, जो सोर्स है, वो आधा हाफ, हाफ इंटीग्रेट डिसइंटीग्रेट होने के लिए कितना टाइम लेता है at the, uh, with respect to initial condition, with respect to initial time, उसको अपन कहते हैं हाफ लाइफ टाइम। तो हाफ लाइफ टाइम बेसिकली अगर हम कंसिडर करते हैं कि let T is equals to, let T is equals to, uh, tau हम कंसिडर कर लेते हैं, या टी हाफ लिख सकते हैं, बेसिकली इसको टी हाफ लिख देते तो अच्छा रहता है। तो T half and, uh, at this time N is equals to N naught. N जो है वो एन नॉट इनिशियल हमने कंसिडर किया है, यहाँ पे इनिशियल हमने कंसिडर किया एन नॉट, तो एन नॉट का वो कितना रह जाएगा, इनिशियल का यहाँ पे हाफ हो जाएगा, तो इनिशियल का हाफ एन बाई टू हो जाएगा। अब हमारे पास में बाय रदरफोर्ड लोडिसो, बाय रदरफोर्ड सोडी है ना, by R S law of radioactive, तो रेडियो एक्टिव जो सब्सटेंस होते हैं उनके लिए हमारे पास में एक लॉ क्या है, N is equals to N naught E to the power minus T into lambda. तो बेसिकली यहाँ पे n जो है वो क्या हो जाएगा, एन नॉट बाई टू हो जाएगा, और ये हो जाएगा N naught into E to the power minus T one by two into lambda. One by two represent करने का मतलब वो हाफ लाइफ टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो बेसिकली एन नॉट से एन नॉट कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा one by two is equal to E to the power minus T power one by two into lambda. तो यहाँ पे ये जो है वो माइनस है, तो हम इसको क्या कर देंगे, प्लस में लिख देंगे, और ये हो जाएगा E to the power plus one by two into lambda, ये माइनस है इसलिए हो जाएगा। अब टेकिंग लॉग बोथ साइड, तो बोथ साइड लॉग ले लेंगे, तो log two is equal to ये हो जाएगा T power one by two into ये हो जाएगा लैम्डा, और ये हो जाएगा log base E into E. Taking both side log, हम लिख सकते हैं taking log both side, log base E both side, ठीक है। तो इस टाइप से हम क्या कर देंगे, log base E both side. तो अब हमारे पास में यहाँ पे देखो इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा, तो टी हाफ का जो वैल्यू आएगा वो हो जाएगा log base two upon lambda, और लॉग बेस टू का जो वैल्यू होता है वो zero point six nine three upon lambda हो जाएगा इसका वैल्यू। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे इस हाफ लाइफ टाइम का, this is known as half life time, half life time का हम वैल्यू फाइंड कर सकते हैं और उसका फार्मूला फाइंड कर सकते हैं। This is again a very most important formula और वेरी पॉपुलर फार्मूला, इस पे बेस्ड कई बार न्यूमेरिकल आ जाता है। तो अब यहाँ से हाफ लाइफ टाइम पे या तो सीधा देखो, या तो क्या कह सकता है आपको इसका, अ, डी के कांस्टेंट पूछ सकता है आपसे, या फिर हाफ लाइफ टाइम कुछ भी पूछ सकता है, वो इस फार्मूले से निकाल सकता है। So this is all about the radioactivity of nucleus. I hope आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया नेक्स्ट वीडियोस में हम देखेंगे किस टाइप से उसका मीन लाइफ टाइम होता है, वो भी हमने यहाँ पे डिराइव किया है, वो जाके प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। फिर हम यहाँ पे सेकुलर ट्रांसीडेंट इक्विलिब्रियम जो होता है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। एंड then जो नेक्स्ट फर्दर टॉपिक्स होते हैं, जैसे कि हमारे पास में स्पेक्ट्रम, अल्फा पार्टिकल का स्पेक्ट्रम, न्यूक्लियर रिएक्शन जो है वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर रखा है। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारे चैनल से थोड़ी बहुत भी हेल्प मिलती है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you, bye bye.